अन्तिर हेला फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम बात करेंगे फाईल्म कॉड डेटा के जनरल करेक्टर्स के बारे में समाने गुरू देटा computer के पर दो. जो classification है classification call data के इन दोनों points के बारे में हम आज इस वीडियो में जानेंगे तो सबसे पहले हम जान लेते हैं general characters जो है characters of phylum call data general characters call data के क्या होंगे call data के जो है fundamental तीन characters हैं जिनका video पहले ही हमने इस channel पर आपको uploaded मिल जाएगा जो इसके तीन fundamental characters हैं Codata के वो है Notochord Dorsal hollow nerve cord and pharyngeal gillslits ठीक है pharyngeal gillslits यह तीन जो characters यह fundamental characters है किसी भी अगर कोई जो है organism या animal form यह तीन characters poses करता है अपने जीवन काल के किसी भी stage पे अपने life के किसी भी stage पे तो वो Codata कहला सकता है ठीक है तो यहां हम उनके quodata के ही phylum quodata के ही कुछ general characters की बात करेंगे तो यहां पहला character आप देखने को मिल जाएगा आप देखेंगे आप पहला character है कि aquatic, aerial या terrestrial all free living with no fully parasitic forms मतलब कि phylum quodata के members जोंगे यह जल में थल पे जमीन पे और साथ ही हवा में भी पाया जा सकते है हवा में रहेंगे terrestrial जमीन पे रहेंगे पानी में रह सकते है ठीक है यह सब के सब जो है free living होते है free living मतलब क्या सोदंत रूप से जीते है और इनमें क्या है कि no fully parasitic forms parasitic forms जो है इनमें पूर्ण तरीके से parasitic नहीं होते है मतलब कि पूर्ण तरीके से किसी एक जीव पे dependent नहीं होते है अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए ठीक है second point जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वो है body codates के body की बात किया रही है कि इनकी body कैसी होती है तो छोटी से मतलब कि small to large हो सकती है एक छोटे सरीर से लेके एक बड़ी विशाल काय सरीर को धरड किये हुए codates हो सकते है इनमें जो इनकी body bilaterally symmetrical होती है और वही metamorically segmented भी होती है इनकी body bilaterally symmetrical और साथ ही metamorically segmented body में segmented body zone की इनकी क्या होगी segmented होगी body इनकी विभाजित होगी कुछ-कुछ हिस्सों में ठीक है फिर अगर हम आगे बात करें point third की तो यहां point third आपको देखने को मिलेगा कि यहां बता जा रहा है कि adult form में बता जा रहा है कि post annal tail usually project beyond the annus at some stages बता जाया है post annal tail annus के बाद annus के बाद जो structure पाया जाएगा tail presented हो सकता है धनना सकता है ass के बाद जो इन पाया जा सकता है तो adult में यह हो भी सकते है और नहीं हो सकते है कि अगर वयस्क हो गया है कोई Iporate grant 29 वयस्क अवस्था में ये टेल जो है पोस्ट एनल टेल पूंच जो है वो पस्तिद भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है ठीक है जैसे अगर फॉर एक्जम्पल ले हम तो फ्रॉग में जैसे कि आप देखेंगे लार्वल इस्टेज जो होता उसका टेड़ पॉल लार्वा उसम इसका जो एडल्ट फॉर्म है कोई फ्रॉग एडल्ट देखें तो उसमें जो है उसकी टेल का इस्ट्रॉक्चर जो है नहीं होता है तो यह एक्जम्पल एक तरके से यहां पर हो जागा इसका और फॉर्थ पॉइंट देखेंगे यहां इक्जोई स्केलेटन की बात की जा सकता है और यह सबसे अच्छा बहयnight विक्सीत में होता है तो वोर्टी बिए्प्रेट में हम तो फीचेस में आपको be देखने को मिल सकते हैं ठीक है तो यह प्रकार का exo skeleton हो जाएगा और वहीं अगर हम बात करें कि अब बॉडी वॉल की बॉडी वॉल की बात किया जाए यहां फिफ्थ पॉइंट दिया गया बॉडी वॉल तो इन में तीन लेएर में बॉडी वॉल होती है ट्रिप्लो ब्लस्ruck की नेमिल रह यहां लेजर की नेमिंग्ध दीव है इक्टोडर्म मेजोडर्म सबसे बाहरी मीजोडर्म गिधिर ऑंसलीए अंधर की बॉडी वॉल 然後 जाती है वहीं 6th point के बात करें, 6th point में बटा जा रहा है कि यह animal जो हता है, यह क्या होता है, animal यह जो है कि सिलोम और साइजोसिलिक भी हो सकती सकती है या तो इंटेरों से लिख हो सकती है पॉइंट सेवन की बात करें अगर पॉइंट सेवन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पॉइंट सेबने बता जा रहे है कि स्केलेटल राड नोटो कॉर्ड प्रेजेटर समी स्टेज़ेस इन लाइफ तो आपको पहली तो यह one of them है notochord कुछ stages में प्रेजेंट होगा फिर यह पॉइंट है कि cartilage इनुवस या बोनी living and jointed इंडोस्केलेटन प्रेजेंट इंडी मेजरोटी आफ मेंबर्स कि cartilage इनुवस हो सकता है cartilage का बना हुआ या तो बोनी structure हो सकता है हड़ी का बना हुआ ठीक है और living जीवित या jointed living और अच्छा जीवित होगा और jointed इंडोस्केलेटन मतलब कि body के अंदर का अंदर का जो कंकाल सनुचना होती है इंडोस्केलेटन ये cartilage का बना हुआ हो सकता है या बोन का हड़ी का बना हो सकता है यह मेजरेटी में देखने को मिलेगा आपको vertebrates की member में और वही 9th point बता गया रहा है pharyngeal gillslits के बारे में यह भी एक करेक्टर कोड़ेट का यह कुछ इस्टेजिस पर पाया जा सकता है और जो है functional हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता कोड़ेट में ठीक है हुआ डाजर शिस्टेम की बाद किया रहा है यहाप पर तोकम्प्प्लीट डाजर इस्टव शिस्टम किसे कहते हैं तह माउथ सम्फ 건 से एनस तक का स्ट्रोक्चर पाया तो कॉंप्लीट डाजर सिस्टम क्या के इंद्स के साथ होता है ऊंकिंट 11 की बात करें तो ब्लड वैसेल्स के थुरू कि नलीका की थुरू अगर जो है सरीर में हमारे ब्लड क्या गरता है बैता है तो उसे कहते हैं तो आपको कॉडेट में यह देखने को मिलेगा चाहे हो suisb ph jerпер क्विork इनमें में हार्ट के बात कि क्या होती है युआर्च वेंट्रल हाइट जो है ये हीं बात किया जने होती है टो एनमें इनमें होता है हिपाटिक पोर्टोल शिस्टमष्ठम बदनेफ्रिक वहीं पॉइंट 11 सिस्टम की बात की जा रही है यह हैँ फिस्टर्य सिस्टम जो है किड्नी से बना हुआ होगा यह किड्नी जो है पróट्ञ-प्रोक्राट्रिक या् डीटा नेफरिक किडनी ये जो पाए जाती है आपके यू को डटा में या higher कोड़ ड़ेकर में पाए जाता है अब प्रोटो ड़ेटा या अर्व कोड़ का जो एंठीर रिह वहता हो थोड़ा होता है क्यूंकि वही भी प्रेइन को में सेप्स्थंद्ट की गानुंहां separate होता है मतलब कि नर और मादा अलग लग होंगी sexes separate होंगे rare कुछ होते हैं जो जिनमें exceptions कुछ अपवाद होते हैं जिनमें ऐसा नहीं होता है नहीं तो codate के सारे members में sexes जो हैं क्या होते हैं separate होते हैं male और female और मादा अलग लग होते हैं यह हमने पढ़ा general characters के बारे में अब अगर brief classification देखा जाए कोड़ेटा फाइलम कोड़ेटा का तो इसके classification को देखने से पहले हम इसके classification का outline जो है देख लेते हैं classification का outline आप यहां table no.3 में आपको देखने को मिल जाएगा यहां सबसे पहले दो ग्रूप में बाटा गया है इसे group A A crania जिसे कहा गया है group B craniata group A जो है इसे proto-cordata या lower-cordata भी कहते हैं वहीं group B को u-cordata या higher-cordata भी कहा जाता है तो यह clear हो यहां proto-cordate किसे कहते हैं और higher-cordate या lower-cordata और higher-cordata के भी इस difference आपको यहां clear होना चाहिए lower-cordata, higher-cordata के भी और proto-cordata ठीक है और u-cordata के भी इस difference तो यह जो नेमिंग से हैं चाहे group A की बात करने तो यह तीन नाम से आप इसको जान सकते हैं A crania, proto-cordata या lower-cordata कह सकते हैं वहीं group B को craniata, u-cordata और higher-cordata भी कह सकते हैं तो यह तो हुआ इनके जो है कि जो phylum quadata है पहले इसको दो group में बाटा गया इस group के बारे में अब इनके बारे में हम each point के बारे में detail में पढ़ेंगी यह तो क्या है कि यह outline सब्फाइलम में divide के आगया है तीन सब्फाइलम में divide के आगया है सब्फाइलम पहला है hemi-cordata, सब्फाइलम second euro-cordata, सब्फाइलम third cephalocordata, सब्फाइलम first hemi-cordata जो है further इसको तीन classes में बाटा गया है फर्स्ट है सब्फाइलम के बारे में इसको कैसे क्लासिफाई किया गया है और वही ग्रूप B क्रेणियेटा की बात करें तो इसमें केवल एक ही सब्फाइलम आता है यह वर्टिब्रेटा वर्टिब्रेटा सब्फाइलम को वह convenience के लिए पढ़ने में आसानी हो इसलिए क्या किया गया कि दो division में डिवाइड किया गया फर्दर डिविजन एगनेथा और division गनेथा इसमेटा आपी ए गनेथा जो है ए मीन्स होता है एपसेंट यह नौट गनेथा में पाए जाएंगे मैंबर्स र जिनके पास जबडा होगा ओवर माउथ होगा वह डिविजन गनेथा में पाइजांगे तो ये convenience for the sake of convenience आसानी से पढ़ने के लिए समझने के लिए simplicity के लिए जो है गनेथो इस्टुमेटा डिविजन को दो सूपर क्लास में बटा गया है पहला सूपर क्लास है pieces और second सूपर क्लास है tetrapoda सूपर क्लास pieces जो है pieces का मतलब ही होता है यह कि fishes की बात हो रही है यहाँ सूपर क्लास species तीन क्लासे गन्यूट करता है यह अब क्लास यहाँ देख सकते है प्लैकोडर्मी, कॉंडरिक्थीज, और ऑस्टिक्थीज ठीक है यहाँ अगर बात करें सूपर क्लास tetrapoda की तो यह सूपर क्लास tetrapoda वो अगर मैं में लिया यह चार कलासेज है अब हम बात करें अगर दो term और यूज किया जाते है classification में इनके या हम इस आपको देखने को मिलेगे वो term है इन में इन टरम में पहले आपको देखने को मिलेगा अनमड्योटा अन्यमनियोटा एंड्योटा कि यह दो टर्म्स आपको देखनें को मिलते हैं इन दो टर्म्स बारे में क्या है आप एन्विंट्या की बात करें या या अम्णियों सकी सचाहित कडीरव ग्लत सीम्दियो तो जिरों के बाद कटें आप सब्सकर्ции pennyon के दोरान इम्प्रियों चिल्पिए होता है amnion membrane तो वह amniota group में आते हैं और इन्हें higher vertebrata भी कहते हैं higher vertebrata भी कहते हैं इसमें केवल 3 classes आती है vertebrates की reptilia, avs और mammalia ये तीनों classes कि से संबंदी थे तो amniota से संबंदी थे amniota group से संबंदी थे higher vertebrata इन्हें कहा जाता है और बाकी बचे जो ये amphibia, ostic thies, chondric thies, placodermy, cyclostomata और ये classes जो है ये classes जो है ये कहलाते हैं anamniota या lower vertebrata कहलाते हैं ये anamniota क्यों कहला है क्योंकि इनके इनका जब embryo develop हो रहा होता है तो वहाँ amnion membrane की covering नहीं होती इसलिए anamniota कहलाते हैं यह है classification का outline अब हम देखेंगे इसके brief classification के बारे में classification जो है इसका बहुत ही simple language में यहां हम देखेंगे इसके classification को तो brief classification of phylum core data यहां पर दिया गया आपको देखने को मिल जाएगा आप देख सकते हैं यहां पर दिया हुग है कि core data बताए क्या समझते चलेंगे तो आसानी से जो है इमेज हमारे brain में बन जाएगी इसे याद करने उन्हें आसानी होगी यहां देख सकते हैं आप दिया हुआ है कि core data की बात की जारी है core data form core data core data form a large heterogeneous grouping of members differing widely from one another in many respects जो call data है यह एक एक बहुत बड़ा एक बड़ा एक बड़ा heterogeneous group बनाते हैं एक बड़ा क्या बनाते हैं heterogeneous मतलब कि अलग अलग person वाले अलग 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 रोप रखने वाले क्या सकते हैं कि members का group होता है जो जिनमें बहुत सारी विभनिशन होती है differentiation होता है एक दूसरे से उन में बहुत तरी differentiation पाई जाते हैं कई respects में ये problems create इसलिए इनके बीच जो है problem भी create होता है इनके systematic classification में systematic classification में इसलिए इनमें दिक्कत आती है क्योंकि इनमें बहुत जादे variabilities पाई जाती है और चुकि इनके classification में कई दिक्कते आई तो अलग-अलग समय पे जो है अलग-अलग taxonomist ने क्या किया टेक्सोनॉमिस्ट ने classify किया phylum qualitator को और सुविधा के लिए इनमें से एक classification है उसको simplicity के लिए समझने के लिए proper understanding के लिए यहां हम देखेंगे इनके classification में से जो अलग-अलग समय पे classification दियागे उनमें से एक classification को देखेंगे जो हमने टेबल है कि यहां मतलब इससे क्या है कि having a cod से मतलब है यहां noto cod से मतलब है ठीक है जो codita का character है ठीक है codita का character है क्या पता जा रहा है इनके size habits and habitat के बारे मता जा रहा है कि यहां कि यहां इनकी साइज होती आकार habits जो इन vigor के आदते होती है और habitat जहां यह रहन सेन होता खान पान वह क्या होता है को निदॉय को कोडे Rafis worrying मेंने में विभीनत जाती है इनकेशा में अपने रहन सेन में अपने खान में ठीक है तो इस तरीके से फाइलम कोड़ेटा के बारे में बताए गया यहां पर टेबल नंबर 3 हमने देखा था यहां टेबल नंबर 4 के बारे में देखेंगे उससे पहले हम देख लेते हैं चुकि यह हमने स्टार्ट कर दिया फाइलम कोड़ेटा तो इसको पहले देख ल Plastic Thin Layer वाली कौन-कौन सी लेर थी तो इक्टोडर्म मेजोडर्म war undo और डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड एंड पेयर्ड गिल्स और गिल्सलिट्स विच में पर्सिस्ट चेंज और डिसपीर इन एडल्स यहां कुछ नहीं बता जा रहा है कि इनके जीवनकाल के किसी भी हिस्से में या इंग 12 इंगे पहला रहे पहला का प्रेज़शन हो दूसरा है दूसरा हो ऑसी друг का प्रेजंस होना और शीर्य गो गिल्सलिट्स का प्रेजंस Cel और एका लेकिन यह करेक्टर किसी नसटेज पर लाइफ में आने चाहिए तो यह करेक्टर से जो बताजिये पताते हैं यह रहाँ can सब्धार का स util हगे की एनका जो मिल्टा को में चैल रहा है और इने मिल्टा को इस व 드वाइएंगे के užम क्रावधम मेहें Chaudates कहा जाता है Chaudates कहा जाता है Phylum Chaudates को हमने Outline में देखा था कि Phylum Chaudates को divided किया गया था दो group में कौन-कौन से group थे group पहला था एक crania जिसे proto-chaudates कहा जाता था दूसरा था craniator जिसे u-chaudates कहा जाता था इन दोनों के आपसी क्या है contrasting characters है विवादासपद क्या है इस दूसरे के विपरीद characters हैं दोनों group के तो हमने कहा था कि इस group के बारे में भी हम study करेंगे तो group को देख लेते हैं इनके contrasting characters क्या क्या है तो यहाँ आपको देख सकते हैं table number 4 में आपको contrasting characters के बारे में बताय जा रहा है पहला character जो character यहां दिया जा रहा है group A, A crania का और दूसरा है group B crania का ठीक है तो इनके characters की हम study करते हैं पहला अगर हम A crania के characters की बात करें fully A crania का character देखेंगे पहले हम तो 1-9 characters हैं A crania या proto-corded जो है यह exclusively marine होते हैं small sized corded हैं मतब पूर्णता ही है क्यां पाया जाएंगे समुद्री जीव होते हैं छोटे size वाले और यह corded होते हैं इनमें appendage नहीं होता जो help करने वाले appendage होते हैं वो body में नहीं पाया जाते हैं जैसे कि कि किसी भी appendage की बात कर सकते हैं hind limbs, fore limbs हैं या fins के form में जो appendices होते हैं यह सब नहीं पाया जाएगा कि इनमें एक crania group में cephalization नहीं होता, head का structure क्या होता है, clear नहीं होता, exoskeleton नहीं पाया जाता है बाहर जो body के कवच होती है वो नहीं पाया जाती तिसरा character है कि cilome, enterosilic होता है, जो cilome होगी वो enterosilic होगी, budding off from embryonic argenteron और यह बंती कहां से है तो embryonic argenteron से निकल के आती है character no.4 जो है यह बता जा रहा है कि यहां notocod persistent होता है, notocod क्या होगा, notocod persistent होगा, notocod present होगा, लेकिन skull cranium जो हता है, skull यह cranium जिसे कहते हैं, और vertebral column यह persist नहीं होगा यहां ठीक है, एक cranium में क्या होगा कि skull नहीं पाय जाएगा, skull यह cranium नहीं पाय जाएगा और साथ ही vertebral column भी नहीं होता है, इस नोटocod की भात की जा रही ही यहां ठीक है, वही जो है कुछ जिसे बैक बोर्न भी कहा जाता है इसमें इसमें और लैप्ट वर्टीब्री वकॉलम को बनाती है क्राक्टर नमबर फॉर्थ एक रेनिया को बता रहा है की फैरिंग्स जो होता है विद परमानेंट गिल्लेफ्ट इंडो स्टैल प्रिजन होता है pharynx में gill clefts होंगी जो gill को रख्य होई होंगी और साथ ही indo style भी present होगा इनमे sixth character बता रहा है कि heart chamberless होता है जब भी अगर present होगा heart एक रेनिया group में lower caudata में heart chamberless होता है heart में कोई chamber नहीं होता अगर पस्तित है heart तो ठीक है और इनके blood में RBCs नहीं पाजाती रेड बलड carpucles नहीं पाजाते इनके blood में lower caudata के blood में वहीं lower caudata में kidney protonephradia होती है kidney जो है protonephradia आपको पहली बताए गया था कि जो lower caudata है या proto caudata है इनमें kidney protonephradia होती है और eighth point के बात करें तो sexes separate होते हैं sexes क्या है separate होते हैं या united हो सकते हैं मतलब कि male या female अलग लग हो सकती है या एक जैसे भी हो सकती है या एक ही में male female दोनों characters पाजा सकते हैं reproduction की बात करें तो asexual के साथ ही sexual reproduction भी पाजाता है और gonards usually absent sorry gonoducts की बात की जा रही है यहाँ जो gonards के जो है नलीका होती है जो ठीक है gonoduct यह क्या बता जा रही है कि absent होती है totally absent होती है usually absent होती है अक्सर ए क्रेणिया में proto-caudates में और development indirect होता है free swimming larval stage पाजाता है इसमें अब बात करेंगर group craniata की group craniata की बात किया जा यहाँ पर group craniata में आपको देखने को मिलेगा क्या होता है कि यह इन में पहला character बता जा रहा है कि aquatic या terrestrial mostly large sized vertebrates ठीक है group craniata को हम vertebrates भी कह सकते हैं क्यों कह सकते है क्योंकि यह कि वह लेखी phylum vertebrates को ही include करता है तो हम कह सकते हैं कि यह vertebrates भी हो सकते इन्हें हम कह सकते हैं इनके कही नाम हो गया group B craniata से हम जानते हैं यह यह जल में पाए जाएंगे थल में पाए जाएंगे large size वाले होंगे mostly vertebrates और बात कर इनमें appendices की तो usually दो जोडे में appendices होते हैं forelimb और hind limb के फॉर्म में हो सकते हैं या structures हैं और साथ ही well developed head होगा और exoskeleton भी present होगा well developed head होगा और exoskeleton भी present होगा जबकि अगर हम एक क्रेणिया से compare करें तो उसमें जो है appendices नहीं पाए जा रहे थे appendices नहीं पाए जाए थे सिफिलाजेशन नहीं था और exoskeleton भी नहीं developed यहां बता जा रहे कि जो notocod होता है यह covered होता है या दो notocod को replace कर दियाता है एक structure vertebral column के द्वारा ठीक है vertebral column या backbone कहते हैं और साथ ही skull साथ ही क्या बता जा रहे कि skull and cranium developed होता है इसमें जो है खोपड़ी का जो structure है स्कुल और इसको cover की होई जो cranium होती है वो developed होगी इसमें हायर कॉड़ेटा में या कहें vertebrate में पाया जाता है और वहीं ऐसा कोई structure नहीं पाया जा रहा था किसमें तो एक क्रेणिया में नोटो कॉड़ तो पाया जा रहा था लेकिन यहीं स्कुल जो ही स्कुल खुपड़ी को कवर के होई structure वर्टिब्रोल कॉलम यह सब एपसेंट थे हैं फिर बात करें अगर फॉर्थ पॉइंट यहां common और ऑगनिजम्स पाया जाते हैं तो ठीक है केवल फिस्स वाला ग्रूप छोड़के तो इसलिए फैरिंजियल गिल क्लेफ्ट जो है पाई भी जा सकती है परसिस्ट हो सकती है यह तो पाया जाए और बलड में रबीसी पाया जाएगी बलड में में अर्बिसी पाई जाएगी हाया is it एसमेट बता जाता है कि desy जो मीज होगी मीजो या मैंट नफ्रीय को अीज होगी मीजो मेंट नफ्रिट्पर्रिक किड्णी होगी आपको पहले इसके बारे बताए गया था सेक्सेज जो है सेप्रेट होंगे सेक्सेज सेप्रेट होंगे और EEG और डिवल्पमेंट की बात की जाए तो यह इन डार्वल इस्टेज पाया भी साथ जा सकता है या विदाउट लार्वल इस्टेज भी डिवल्पमेंट हो सकता है आफ की बात करें तो यहां के एक राइनियक और और क्रेंटा के यह जो दो ग्रूप है जिन जिनमे सबसे पहले सिलिलम कोड़ेटा को सबसे पहले इन- Sie Bund इन दो groups में बाटा गिमेद इन ग्रूम्स के बारे में हमने देखा ठीक है इन groups के बारे में हमने देखा अब इन ग्रूम बारे में सेप्रेटली जो है चुछ करेंगे और इन ग्रूप ये ग्रूप जो है किंट सफाइलम को इंक्लूट करते हैं वो सारा हम यहां पर देखेंगे आउटलाइन आपने देख चुका है तो आउटलाइन को दिमाग में रखते हुए आगे स्टूडी करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे यहां ग्रूप एक रेनिया को एक रेनिया जिसे प्रोटो कॉड़ेटा भी कहते हैं ए मतलब आपको पहली बताएगा कि एपसेंट होता है ग्रीक वर्ड है एक रेनिया बना हुआ है ए मतलब एपसेंट क्रैनियों मिन्स होता है इसमें हैड की अनुपस्थिती होगी हैड की अनुपस्थिती ह होगी ठीक है प्रोटो कॉड़ेटा में भी ग्रीक वर्ड है प्रोटोस से बना हुआ है प्रोटोस मतलब फस्ट कॉड़े मतलब होता है कॉड फस्ट कॉड यही इन ही में पाए गया प्रोटो कॉड़ेटा में इनके प्रेक्टर्स की बात करें अगर तो सारे के सारे मरीन होते हैं समुद्री इस्मॉल छोटे होते हैं प्रीमिटिव या लोवर कॉड़ेट्स कह सकते हैं इन्हें पहले बताए गया को कि लोवर कॉड़ेट्स भी कहते हैं समुद्री होंगे छोटे होंगे प्रीमिटिव लोवर क ठीक है इनमें head का भाव होगा सिर का भाव होगा ठीक है lacking of head, skull और cranium, vertebral column, jaw and brain किन-किन चीजों का भाव होगा तो एक crania group में जो members होगे इनमें सिर जो खोपड़ी है, skull है ठीक है उसको cover की हुई यह structure, vertebral column जो backbone है, jabda और brain इन सारे structures का भाव होगा एक crania में या proto-cordates में लगवग इसकी 2000 species के बारे में यहां यह discuss किया गया है ठीक है एक crania group जो है यह crania group आपने पहले outline में देखा कि एक crania group को तीन subphylum में divide किया गया hemicodata, sapphylum, sapphylum, eurocodata and sapphylum, cephalocodata यह जो है basically जो है इनके notocod के position के अधार पे इन्हें 3 sapphylum में बाटा गया है group A को, group A, crania को इनके notocod के position के अधार पे mainly बाटा गया hemicodata, eurocodata and cephalocodata में subphylum hemicodata के अगर बात करें, हम simply सबसे पहले subphylum hemicodata के बात करें, hemi मतलब होता क्या है, hemi Greek word है, यह Greek word है hemicodata, hemi मतलब होता है half, वहीं chord होता है chord, chord half पहाए जाएगा, कैसे, character क्या है कि body divided होती है, इनकी 3 reasons में, 3 छेतर में body इनके गया होती है, होती है, 3 छेतर में divided होती है body, पहला है proboscis, collar and trunk, proboscis, collar and trunk, अगर आप इसके image को imagine करें, इसके example की hemicodata में आपको देखने को मिल जाएगा, जो है, बैलेनो ग्लॉसस आप देखने, structure आपने पढ़ाओगा, अगर बैलेनो ग्लॉसस के बारे में पढ़ाओगा, तो इसके structure में आपको ये 3 छेतर, ये 3 reasons आपको body में दिखाई दिये होंगे, proboscis, collar and trunk, ठीक है, तो ये hemicodate के क्या है, कि इनके body division के बारे में बता जा रहा है, इनका notocod की बात की जाएरी, notocod जो है, वो doubtful होता है, संदेह जनक होता है, छोटा होता है, और codates के जैसा की codates में पाए जाता है, really जो codate होते हैं, उन में जिस तरीके का notocod पाए जा रहा है, उस तरीके का नहीं होता है, non homologous होता है codate के notocod से, अब आपने outline में देखा ह सबसे पहले तीन क्लास में बाटा गया है क्लास इंटेरूप नियुस्टा इंटेरूप मतलब होता है उनुस्टो मतलब होता है इनमें बता जा रहा है कि body जो होगी इनकी वो large होगी and warm like होगी इन्टेरॉप निउस्टा में body large होगी warm like creamy होगा ठीक है गिल स्लिट्स तो बहुत सरे होंगे गिल जो गिल स्लिट्स इनमें बहुत सरे होंगी इन्टेस्टाइन आत जो होगी कि सिधी होगी और इन्हानत चैट को चैजबाज और में अन्हें 3 तीन चैजबारा ऐस्फेस каких Mythical, क्लूट करता है इक्जांपल elbows देख गया है बितबनेनो क्लोकल में कई और पसक्तों की बात करें अगर radically है नती क्लास में आप देखेंगे यहां पर ये भी एक Greek words बना हुए है जिसमें टेरान मतलब होता है फीदर और ब्रैंकियान मिन्स है गिल फीदर और गिल ठीक है बॉडी इनकी छोटी compact होती है छोटा सरीर और compact ठोस होता है ठीक है गिल जो है गिल स्लिट्स इन्हें समानेता कहा जाता है इन्हें टेरो ब्रैंकिया को टेरो ब्रैंक्स कहा जाता है और ये include करते हैं दो order, तीन जनरा और 20 species होती है 20 species एक्जांपल के तौर पे यहां पे लिए गया है सिफाइलो डिसकस और रैब्डो प्लिवरा सिफाइलो डिसकस और रैब्डो प्लिवरा एक्जांपल ऑफ टेरो ब्रैंकिया और वहीं अगर हम third class की बात करें third class that is ब्लंक्तो इस्फेरोईडी की बात करें तो यहां ब्लंक्तो इस्फेरोईडी के करेक्टर की बात की जाए यह transparent होते हैं round होते हैं इस पे specialized tornaria larva भी होता है इनके पास ciliary bands होती है जो extensively branched बहुत अतिधिक branched वाली ciliary bands होती है L-shaped में elementary canal होता है इनका elementary canal जो पाजन तंत्र है इनका ठीक है नलीका जो होती है वो पाजन तंत्र में पाजन जो नलीका है elementary смотрите canal वो l-shaped होती है और यह सारे characters जो है इस class में आपको देखने को मिलेगा Owen to spher affection । जो है is इसमें एक कासे तोरा के तौर पर क्या लिया गया है example इको पो प्लंक्टोसv sowie en Boss तो इस फेरा पिलैजिकल अभि प्लैजिकल नक्टोस फेरा पिलैजिकल noerry speakers 이용 लिया गया है और बता जा रहा है यहां पर कि this form regarded as larval form of some unknown hemicodates यह form जो है यह लारवल form जो है इस form को एक larval form की तरह माना जाता है जो unknown hemicodates को दर्साता है ठीक है तो यह हमने तीन classes को देखा एक further fourth class के बारे में भी discuss किया गया आप इसकी brief classification है तो इस class को भी देख लेते हैं class graptolita class graptolita यह fossil form इसका बताया गया है fossil graptolites का जाता है example के तोर पर डेंड्रो डेंड्रो graptus बताया गया है यह abundant इनका थे यह प्रोचुर मात्रा में fossil graptolites समाने नहीं कहा जाता है इनके skeleton की बात की जा रही है और colonial habitat की तो यह क्या बताया क्या होते है ट्यूबुलर काइटिनोस skeleton होता है इनका tube-like काइटिन से बना हुआ skeleton और colonial habit होता है इनका जो नेचर होता है इनका सोभाव क्या था कैसा होता है colonizing 59 वाला colonial habits जो दर्साता है इफैनेटी यू विक रग्दा won सब्याड़ के साथ अपनी समानता को दिखाता है रग्ड़ो प्लील में कीि एकजांपल हमने घरोब्रेंद की ग्वेल एकजांपल देखा इक एक रृब्रेंद की आब जो है रेब्रेंद स्पिरॉइडी और फोर्थ ए एक मेंबर्स को रुखने वाली स्पल्सक्राइब क्रीप्रोट् जो है घ्रिक वर्ट से बना हुआ है अयुर मतलब होता है टेल पूच लेतिन Chorda, Chorda मतलब होता है Chord रज्जु नुमा सनुसना रशी नुमा, तो Euro Chordeta में क्या होगा, कि इनका character जो है पता जा रहा है कि Notochord and Nerv Chord, only in Tedpole larva ये Chordeta के character को तो दिखाएंगे Euro Chordeta के members, लेकिन केवल जो इनका Tedpole like larva जो होगा जो Frog का Tedpole होता है उसके समान ही larva में ही केवल उसके समान जो larva, लार्वल structure होगा, उसमें ही केवल Notochord और Nerv Chord presented होगी Adult में ये characters नहीं पाए जाएंगे, बता जा रहा है Adult कैसे होते है Sack like Thelenuma often Sucile, तब कि ये क्या होते है, Stocked नहीं होते हैं, कहीं जोगा Fixed नहीं होंगे, Sucile होते हैं Without Stock, Encased होते हैं Protective Tunic, इसलिए इन्हें Tunicates का जाता है, और ये इनकी Body जो होती है, Encased होती है Packed होती है, एक सुरक्षा देने वाली खोल में Protective Tunic में, Tunic मतलब होता है खोल, इसलिए इन्हें Tunicates का जाता है खोल धारण करने वाले, ठीक है अब Euro Quadator, जिसे Tunicates Subphilem भी का जाता है, ये भी तीन Classes में divided हुआ था, आपने Outline of Classification में देखा, जो इसका Classification है, सौरी बार बार मिस Yes Class First, ACDAC जो Subphilem Euro Quadator है, ये भी 3 Classes में divided होता है, Class First है ACDAC, Class First क्या है? ACDAC, ACDAC Class में जो Members है, ACDAC Class में जो Members है, ये Sucile Tunicates का Member है मतलब क्या होते है, Sucile होते हैं, Without Stock मतलब उनकी Body कहीं Fixed नहीं होती है ठीक है, Free होते हैं और इनमें Muscles जो होती है Tunic के अंदर, वो Scattered होती है Muscles क्या होंगी? Scattered होंगी, Fally होंगी Tunic मतलब खोल के अंदर इनका जो Nature है, पाया जाने का वो अकेली भी पाया सकते हैं Colonial हो सकते हैं, या Compound में जुन्डे में हो सकते हैं Gill Cleft कई सारी होंगी Gill को रखने वाली Clefts कई सारी होंगी Acidians या C Squirt कह जाते हैं Acidians या C Squirt कहलाते हैं Acidians के members जो है वो समानत है Acidians या C Squirt कहलाते हैं इनमें दो सब क्लास हैं तीन ओडर, 12 फैमिली और 37 जैनरा के साथ 1200 स्पीसीज हैं Example के तोर पे यहां आप देख सकते हैं लिया गया है, for example यहां पे लिया गया है Acidac को, for example क्या लिया गया है, यहां Acidac को लिया गया है Sorry Acidac को लिया गया है यहां पे Acidac Acidac के example के तोर पे हर्ड मानिया और Siona साथी मॉल्ग्यूला को लिया गया है यहां पे example में अगर आप example के तोर पे देखे यहां पे example के तो हर्ड मानिया है Siona है और साथ ही मॉल्गिूला है ठीक है अब हम बात करेंगे next class second that is that is thaliacy class के बारे में second class thaliacy के बारे में यहां बात करेंगे class thaliacy class thaliacy में आपको character देखने को मिलेगा कि class thaliacy के members free swimming होते हैं या pelasic tunicates pelasic word का मतलब है कि समुद्री यह समुद्री जानवार को pelasic कह सकते हैं जो समुद्र में पाया जाते हैं तो यह सोतंत रूप से तैरने वाले pelasic tunicates और इनमें muscles जो होती हैं circular ही होती है tunic के अंदर body के खोल के अंदर sometimes ही colonial होते हैं नहीं यह क्या होंगे free swimming है तो स्वतंतर रूप से के लिए भी पाया सकते हैं कभी कबार colony में होते हैं थैली एसी के members साल्प से या chain tunicates कहा जाता है इन्हें समाने तह इनका नाम जो है commonly साल्प सिया chain tunicates कहा जाता है थैली एसी class के members को यह include करता है तीन members three members five families nine genera है 30 species हैं एक्जमपल के तौरपे थैली एसी का है एक्जमपल लिए गया है साल्पा डॉली ओलम एंड पैरो पैरो सोमा साल्पा डॉलम एंड पैरो सोमा एक्जमपल लिए गया है फॉर धाली एसी अगर हम बात करें third class third class of Sephyllum eurocodita is the larvae लार्वेजी या इसे अपेंड के लियरिया भी कहते हैं यह इनका structure होता है एक्जमपल पर देखने ऐपने होता है मिट्यक्वता है सॉटा हुगा free floating सोतन सुरुप से तैरने वाला adult retain करता है कई larval features जिनमें tail हो सकती है जो इनका adult होगा वयस्क जो structure होगा वोई को plura example यह गए तो वोई को plura के ही बात कर लें तो इनका जो वयस्क member होगा ठीक है adult जो होगा उसमें भी कुछ larval features दिखाई देंगे आप tail समझ सकते हैं पूच के पूच देख सकते हैं उसमें के बल दो gillslits पाई जाती है इनके body में इनके जो respiration का जो process है इसके लिए दो gillslits होती है फिर साथ ही इनके orders की बात करें तो दो order दो family 5 genera and 30 species होती है example हमने देखा यह example larvae class का example है oeco plura then thoughts of phylum की बात की जाए अगर तो thoughts of phylum is the जो है group A a crania group का thoughts of phylum है cephalocodeta जो के वल एक ही class को include करता है that is leptocardy आप यहाँ देख सकते हैं cephalocodeta sapphylum class एक ही है leptocardy पहले सबसे पहले cephalocodeta sapphylum cephalocodeta की बात कर ले अगर हम तो इसमें बता जा रहा है इसके यह Greek word है cephalae जो बना हुआ है जिसका मतलब है head और एक Latin word corda जिसका मतलब है cord इससे बना हुआ है मतलब कि head भी होगा और cord भी होगा तो notocod यहाँ character की बात की जाए ही कि notocod and nerve cord persistent या present throughout life along entire length of the body अब cephalocodeta में जो है notocod और nerve cord जो है वो पूरे जीवन काल में पाया जाता है और शरीर की पूरी लंबाई में पाया जाता है जितनी लंबी शरीर होगी वहाँ तक notocod, nerve cord persist होगा पाया जाएगा present होगा वहीं अगर बात करें cephalocodeta के single class leptocardi की तो यह leptocardi में आपकोdfittस देखने को मिलेगा इस class का character क्या है इस class में pauioni क्या है कि जो body होती है इननमें, neke members की वह fish जैसी होती है मचली के जैसा सरीर होगा ठीक है तो मचली के जैसा सरीर होगा segmented होगी body में segments होगी क्योंकि अब notocod झो है परेजेंटेट है ठीक है बॉडडी में सेग्मेंट होंगे इसके बॉडू सेग्मेंट तीक है और डिस्तिंट मैयो टोम सुष्चंट म्योतुम्स यह किसकी वह से होगा तो अलग-लग canine eleri इस क्लास लेटो काड़ी के मेंबर के नेचर के बारे में बता जाते हैं कि यह उनके Nature के बारे में उनके सोभाव को बता जा रहा है कि यह Free Swimming होते हैं, तर रूपसे तयारने वाले, या Barrowing या छिद्र में रहने वाले हो सकते हैं, अनुर्य समाने त्यार से लैंसइूलेट्स साथ यह समाने था और यह केवल एक क्लास एक फैमिली और दो जेनरा के साथ ही 30 स्पिसीज इंक्लूट करता है एक्जामपल के तौर पर अगर बात करें यहां तो ब्रैंक्यो इस्टोमा एक्जामपल के तौर पर लिए गया जिसे एंफियोक्स भी कहते हैं और दूसरा एक्जामप इसके 8 स्पिसीज को क्या करता है एक इस्पिसीज जो है ब्रैंक्यो इस्टोमा जीनस के अंडर में आते हैं और वहीं एस्पिसीज आती है इसकी और टोटल स्पिसीज 30 बताई गई गई है आपर यह वह क्लास लेप्टो कार्डी के बारे में यहां हमने जाना अब हम अगर देखें यह एक ग्रूप ए जो है एक रहनीय यह ग्रूप यहां फिनिस होता है ग्रूप बि जो है यहां से स्टार्ट सूब देखें फकार रहे हें इसके कर्रक्टर्स है यूजेदा की बात करें अगर हम तो ये केवल एक ही जो है कि सब फाइलम की इंक्रूट करता है लेकिन इस से पहले हम इसके करेक्टर की बात कर ले तो ये एक्वेटिक टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं जल में भी पाया जा सकते हैं और थल पे भी जमीन भी हो सकते हैं लाज साइज वाले होंगे जो कि higher caudata खेला रहा है, large size बालो होंगे, अब vertebrates में जितने member आते हैं, आप सब को ले के इसका example के तोर पे देख सकते हैं, aquatic या terrestrial जैसे की frog है, जो जल में भी और थल में भी रहता है, reptiles में ले सकते हैं, आप वो जैसे jamine पे पाए जाते हैं, ठीक है, तो ये जो है cranita group की य large size में पाए जाएंगे, अब जिसे जो है आपका dinosaur है, कितना बड़ा size होता है उसका, ठीक है, और साथ ही higher caudates या vertebrates ये include करते हैं, इसमें higher caudates आते हैं, या vertebrates आते हैं, जिन में distinct होता है head, और साथ ही vertebral column, जबड़ा होगा, jaw होगा, brain होगा, जो brain है ये protected होगा, skull या cranium के ये higher caudate या higher vertebrates कहलाते हैं, इन में head जो है, सीर अलग से होगा, vertebral column होगा, या जिसे कहेंगे backbone होगा, जबड़ा होगा, मस्तिस्क होगा, जो मस्तिस्क है, ये well protected होगा, skull या cranium के अंदर, और इस group, ये जो group है craniator, ये include करता है केवल एक subphylum, जिसे यहाँ vertebrata कहा गया है, sub subphylum vertebrata कहा गया है, subphylum vertebrata, तो अब हम बात करेंगे, subphylum vertebrata की, अब ये subphylum vertebrata जो है, किस तरीके सा आगे classify किया गया है, वो हमने outline में देख, हम outline में देख चुके है, outline classification में, यहाँ बस इसे study करते चलेंगे, तो subphylum vertebrata, जो है, ये latin words गुना हुआ है, vertebrates, मतलब होता है backbone, इस word का मतलब यह होता है, backbone, vertebrates latin word है, इसका मतलब है backbone, इसके character की बात की जा रही है, इनके members की, तो पता जा रहा है कि notochord supplemented or replaced by a vertebral column or backbone composed of overlapping vertebrae, vertebrata में जो members आ जाते हैं, ठीक है, vertebrata में जो members होते हैं, असा फाल्यों, vertebrata में जो members होते हैं, इन में जो notochord है, यह या तो simply अपने structure में पाए जाएगा, या तो replace कर दिया जाता है, ठीक है, इस replace कर दिया जाता है, एक vertebral column के द्वारा, या जिसे backbone कहते हैं, और यह backbone बना के से होता है, तो overlap की हुई, एक दूसरे के ऊपर को थोड़ा हलका cover की हुई, vertebrate के द्वारा बना हुआ हुआ होता है, अब vertebr vertebrates के body के बारे बता जा रहा है कि इनकी body जो होती है, head, neck, trunk and tail में, इनकी body जो है, सिर, गला, trunk जो है ये, और tail पूछ में जो है, divided होती है, ये usually diocese होते हैं, मतलब कि इनमें जो male और female का body structure है, वो separate ही पाया जागा, लबग, vertebrates इन्हें से अमाने तका जाता है, इन्हें से caudate का sapphylem है, ये sapphylem vertebrates, ये largest caudate sapphylem है, मतलब कि caudate का सबसे बड़ा sapphylem जो है, ये sapphylem vertebrates ही है, चुकि ये include करता है, 46,500 species, 46,500 species include करता है, और sapphylem vertebrates की बात कर रहें, तो सबसे पहले ये divide होता है, दो divisions में, divisions के name है, आप देख सकते हैं, agnetha and gnetho is tomato, आपको इनके characters के बारे में अगर जानना हो, तो हम चलेंगे नीचे, table को देखेंगे, जिसमें क्या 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 है, कि इनके बीच differentiation या कहा है, कि इनके बीच जो भी अब अलगाव है वैरीज जो इनमें करेक्टर से वैरीबल करेक्टर उनके बारे में यहां देखेंगे हम तो यहां आपको देखने को मिलेगा यहां बता जा रहा है कि डिविजन एगनेथा के बारे में और डिविजन गनेथो इस्टोमेटा के बारे में डिविजन एगनेथा ए मतलब पहली बताए गया कि ए मतलब absent होता है गनेथोज मींज जा तो ए गनेथा के character सबसे पहला character है कि without true jaw true jaw नहीं पाया जाएगा जबड़ा असल का जबड़ा नहीं होगा ठीक है paired appendices भी नहीं होंगे जोड़े में जो appendices होते हैं जैसे कि अगर fist में देखें पेल्विक और पेक्टोरल गर्डिल ठीक है यह तो यह appendices paired appendices नहीं पाया जाएंगे इनर इयर विद टू सेमी circular canal इनर इयर जो है दो सेमी circular canal के साथ होगी notochord की बात की जारी यहां persistent होगा in-acable adults में in adults में notochord persist होगा adults में present होगा वही गनेतो इस्टोमेटा की बात करें तो true jaw present है real का जो है जबड़ा पाया जायागा गनेतो इस्टोमेटा में appendices की बात करें तो appendices जो होंगे यह paired होंगे जैसे की pectoral and pelvic होगी यह appendices होंगे inner ear जो है वो three semi circular canals के साथ होगी inner ear और वहीं बात करें अगर हम notochord की तो यह persist होता है या replace कर दियाता है वोर्तिबरी की तरवर या तो notochord persist होगा tenha एका या तो वो utilize कर दियाता है यह कह सकते है कि जो दो divisions में बट रहा है एगनेथा और गनेथा यह दो divisions के characters के बारे में हो गया अब यह दो divisions किन classes को include करता है या कैसे classify किया किया इसे उसके बारे में देखेंगे division एगनेथा की अगर हम बात करें simply division एगनेथा जो है यह Greek word a means not गनेथा means jaw यह इस Greek word से बना हुआ है यह jawless primitive fist like vertebrates होते हैं जबडा रहित मचली के जैसे primitive fist like बता जा रहा है ठीक है vertebrates होते हैं जिन में true jaw नहीं पाया जाता और paired limbs भी नहीं होते हैं paired limbs भी नहीं होते हैं भुजाएं में बता जा चुका है outline class जो हमने देखा था तो इसका first class जो है वो है ostrichodermy and second class is the cyclist matter ostrichodermy जो है यह आप देख सकते हैं ostrich ostrachon मतलब cell derma means skin words ग्रीक words बना हुआ है यह इनके characters की बात करें अगर हम तो several extinct order of ancient primitive heavily armored paleojoic words first two vertebrates collectively called the ostrichoderms example cephalospis and drip an espice ostrichodermy class के character के members के character की बात कि जा रही है कि यह जो यह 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 जो class इसके members जो है जो सीफल एस्पिस लिया गया है चाहे यहां कहें चाहें यह सीफल एस्पिस है या ड्रीपनेस्पिस ठीक है यह members जो है इनके characters के बात किया रही कि यह है इनका जो एंसियंट जो और क्या है primitive heavily order था इनका जो extinct order है उनमें जो एंसियंट primitive heavily armored बहुत ही पुराने समय के और heavily भारी भरकम जो armored थे उनमें जो उनके protection के लिए जो समय की वो वर्ड के first vertebrates थे वो विश्व के पहले वर्टिब्रेट्स थे और उन वर्ड के first vertebrates को समाने था ostrichoderm कहा गया क्या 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 और एक्जांपल के तोर पर लिया गया है और सब्सीय रगेिजे और बारे में और सेकन घ्लाश साइक्लोल इस्स्टोइड के बारे मात किया जाए। तो सइक्लो इस्टोमेटा क्लास की बात किया यहांपे तो सेक्लो स्मेटा में जो है यह ग्रीक वर्ड साइक्लो साइकलोड से बना हुए है मतलब होता है century और इनके characters के बात किया है तो जो है body ill के जैसे होती है ill shaped without scales jaws and lateral fins body जो है यह बाम मचली के आकार की होगी जिस पर कोई scaling नहीं होगी scale जो है नहीं पाए जाएगा ठीक है जबड़ा नहीं होगा और साथ ही lateral fins बिनी होंगे lateral fins मतलब क्या है appendices नहीं होंगे चूकि हमने एगनेथा के characters को अभी देखा उसकी body में एगनेथा जो होंगे उनमें तो जगड़ा होगा नहीं lateral appendices होंगे ठीक है mouth इनमें rounded होगा और साथ ही sectorial होगा rounded होगा sectorial किसी चीज को सक करने की capability रखेगा और गिल्स जो है पांच से 16 जोड़े में हो सकती है जता है parasit या साएक्स के गावेंजर के तोर पर इन्हें जाना जाता है पार अक्साषिद ऑर एक्स के हनलेटा करसा 45 इंख्यां यृन्प्र्डै के Cyclus conhec again हैं तो यह हुए दो क्लास डिवิज़न अइग ने था कि अगर बात करें डिविजेन गनेतो स्ट्मेटा के डिरंगनेत ग名 है जो है ढुर्डर इसके बारे में पढ़ेंगे लेकिन पहले इसके बारे में बात कर ले हैं डिविजन को पहला है गनेथो्स मतलब जॉ इस्टोमा मिंस माउथ जबड़ा और मुह दोनों पाए जाएगा यह वर्टिब्रेट्स कैसे है तो जॉड वर्टिब्रेट्स बता जा रहा है जबड़े वाले वर्टिब्रेट्स जिन में ट्रू जॉँ होगा और पेयर्ड लीम्स भी होंगी पेर्ड लिम्स पेक्टोरल और पेल्विक ठीक है और समाने यहां बता जा रहा है कि for convenience समान मतलब कि आसानी के लिए आसानी के लिए कुछ टक्सनॉमिस्ट ने क्या किया है कि गनेथो इस्टुमेटा को फॉर्दर दो सूपर क्लास में बाद दिया है जिनमें सारी की सारी क्या है और इन्हें प्लेश किया गया है एक सुपर क्लास स्टुमेटा जा रहा है जिसमें है ऐसे ऐसे मेंबस को रखा गया है तो यह कही सकते हैं कि सामाने तख जो है डिविजन गनय इस्टोमेटब को को दो सूपर क्याओगा बाट गया सूपर अपीसीज में मिसलिया है जो आक्वाटक हैं गनय फक प्स निंद के और 7 ओप्त यहां पर आप देख सकते हैं पहला जो करेक्टर लेंगे हम वह सुपरक्लास स्पीसी से लेंगे कि एक्सक्लूजिवली एक्वाटिक होती है तो इस टोर्म वर्टिब्रेट्स मतलब कि जल यह है यह पूरो तर्डिक से जल में पाई जाएगी पेयर लिम्स होते हैं अगर प्र थार्ड करेक्टर की बात करें तो इस प्रिजन्ट होती है पीसी इसमें और साथ ही सकेन, यूजली मॉस्ट और सकेन जाए अपने गीलं की मदद से ठीक है अपने गीलं की मदद से और इस वाटरम यह जब रहें तो यह बातर्म Solo में जो रहेंग यह तबर ही तब क्या होगा कि यह वाटर में जब रहेंगे तभी यह active होगा या functional होगा अब हम character की बात करें अगर सुपरक्लास टर्टरा पोडा के characters की बात करें तो इस सुपरक्लास टर्टरा पोडा चुकि पहली बताए गया कि यह terrestrial होते हैं लेकिन इन में कुछ जो forms हैं वो aquatic भी होते हैं जैसे एक aquatic form पॉन सा होते हैं इनका हो जाएगा तो tetrapod में amphibians जो होते हैं यह आपको aquatic मिल जाएंगे तो यह aquatic या terrestrial हो सकते हैं कुछ अर्बोरियल या aerial भी हो सकते हैं और जंगल में पेड़ों में पाय जाने वाली ठीक है और aerial means हवा में कुछ ग्लाइडिंग करने वाले भी हो सकते हैं या फ्लाई करने वाली बुशकते हैं इसे बॉट्स हैं यह अर्बोरियल में आपको फ्रॉग्स मिल जाएंगे फ्रॉग्स अर्बोरियल भी होते हैं ना प्रॉट्स है में पहने होगे तो चैप वाल्य फॉट्स अर्बिवर्ब के यह जोड़े होगा और наст मीडियनफं चया होगा और cornified होगी dry होगी सूखी होगी और cornified होगी जबकि जो है इन में पीसीज में जो skin थी वो moist बताइगे थी और इसके लिए moist इसलिए बताइगे थी क्योंकि उन में water के अंदर थी तो moist थी और tetrapod में dry हो जाती क्योंकि इनका जो है mostly जो organisms होते हैं वो members होते हैं जो वो outside water रहती है इसलिए dry हो जाती skin और cornified होती है फिफ्थ करेक्टर की बात करें तो respiration जो होता है वो tetrapod में aerial हवा में भी respire कर सकते हैं by lung अपने फेफरी की मदद से lungs की मदद से फिर वहीं sense organ की बात करें तो sense organs जो होते हैं यह functional होते हैं sense organs जो होते हैं इसमें air में हवा में भी जब हैं तो इनके sense organs जो हैं वो functional होते हैं तो यह हुआ super class species और super class tetrapoda के कुछ करेक्टर के बारे में अब इन प्रतेक super class के बारे में हम देखेंगे और इनके further division कैसे किये गया है उनके बारे में भी देखेंगे तो super class species की बात करें अगर हम तो super class species जो है यह latin word species मतलब fish होता है इसका यह इस इसके नेमिंग जो दी गई है पीसी मतलब होता है latin word species बना हुआ फिस फिस या फिस जैसे जो भी aquatic जली रूप है जली मेंबर है ठीक है जिनके पास paired और well developed median field है median fin है gills है और scaly skin है यह सारे सारे pieces में आते हैं ठीक है पीसी जो है यह तीन classes में बटी हुई है कौन-कौन से तीन classes है तो यहां देखेंगे आप जो है पहला class है इसका वह class first is the placodermy chondric thesis and third class is the austic thesis जो placodermy है placodermy placodermy का character क्या है कि यह कई जो extinct orders है ठीक है जो primitive earliest jaw jawed feces of paleozoic with bony head shield movably articulated with trunk shield यह क्या बता जा रहा है कि जो extinct orders जो include करते थे primitive earliest jawed feces जबड़े वाले feces जो बहुत पुराने और विलुक्त जो orders है जो paleozoic के समय में पाए जा रहे थे पहली जोई की रहा के समय में जिन में जो इनके head की bony shield और इनके trunk की जो shield थी वो articulated थी एक दूसर से जूड़ी हुई थी यह character है class placodermy का और इन्हें समानेता जो है placoderms का जाता है इन्हें समानेता placoderms का जाता है और अगर हम example की बात करें इस class की placoderm class की examples की तो climatius and dinic thys जो है यह examples है placodermy class के अब हम बात करें अगर next class that is class chondric thys की class chondric thys की बात करें अगर हम class chondric thys में यह Greek word है chondros जिसका मतलब है cartilage और एक्थीज मतलब होता है fish तो cartilage fishes जो है include होती है इस class में ठीक है cartilage fishes include होती है इस class में यह आप देख सकते हैं कि यह mostly marine होंगी mostly क्यों होंगी marine होंगी समुद्री cartilage nervous into skeleton जो इनका body का अंदर का body के अंदर का skeleton होगा वह cartilage का बना हुआ होगा skin पे placoid skills होंगी यह इनका character होता है chondric thys class में जो character है वह क्या है कि इनकी body पे जो skills होंगी skin पे skin पे जो skills होंगी वह placoid skill होगा यह chondric thys का character भी होता है gills जो है वह उनकी covering नहीं होती operculum के दौरा operculum मतलब होता है cap like structure होता है जो मशलियों में gill को cover किया होता है तो gill slits जो होंगी वह operculum के दौरा covered नहीं होंगी pelvic clasper male में पाए जाएंगे pelvic claspers male में पाए जाएंगे समाने तह इन्हें कहा जाता है cartilaginous feces इन्हें समाने तह cartilaginous feces के नाम से जाना जाता है approximately इन में 600 species हैं लगभग 600 species हैं example के तौर पर लिया गया है scoliodon chondric thys में पाए जाता है that is dog fish भी कहते हैं और kimira that is rat fish भी से कहते हैं ठीक है scoliodon and kimira ठीक है यह examples हो गया class chondric thys के अब next जो class है वो है ostrich thys ostrich thys class यह greek word osteon मतलब bone और 31 मतलब fish से बना हुआ है इसे समाने तह समाने तह समाने तह इसे bonny fish भी कहा जाता है इसलिए क्योंकि यह क्या है कि इन यह fishes जो होती यह इनमे बोन बोन जो होती वो पाए जाती है true bone जो है वो पाए जाती है fresh water और marine हो सकती है मीठे जल में और खारे पाने में भी पाए सकती है इंडो स्केलेटन बोनी जो इनके बोडी का अंदर का स्केलेटन होता है कंकाल होता है वो बोनी होता है हड़ी से बना हुआ होता है इसलिए bonny fishes के लाते हैं इनकी जो skin है उस पर various types of scales हो सकते है scales के types अलग अलग हो सकते हैं मतलब कि प्लेकोईड स्केल करेक्टर किसका है और और ऑस्टिक थीज में साइकलोईड या टेनोईड यह सपाई जा सकते हैं गिल्सलिट्स की बात करें यहां अगर तो गिल्सलिट्स जो है कवर्ड होती है ओपर किलों के दौरा जबकि कॉंट्रिक थीज में कवर्ड नहीं थी लेकिन ऑस्टिक थीज में जो है गिल्सलिट्स ऑपर किलों के दौरा कवर्ड होंगी मेल्स में क्लैसपर नहीं पाजाएंगे विदाउट क्लैसपर होंगे बोनी फिसे समाने तक कहा जाता है इन है बीस अजार स्पेसीज हैं एक्जामपल के तौर पर आप देख सकते हैं या एक्जामपल लिया गया है लेबियो इसे रोहु कहते हैं प्रोटोप्टेरस लंग फिस कहते हैं हिपो कैंपस सी हॉर्स कहते हैं दरियाई घोला भी कहते हैं इसे तो रोहु प्रोटोप्टेरस और साथ ही सी हॉर्स ये एक् मतलब क्या टर्ट्रा पोडा जिनके पास क्या हो तो 4-footed organism या 4-limbed presented हो वो टर्ट्रापोड कहला सकते हैं terrestrial होते हैं ये गनथर storms ठीक है अगर बात करें हम इसके इस word की कहां से लिया गया है तो ये Greek word है tetra मतलब 4-foot वाले organisms land पर पाया जाते हैं vertebrate हैं दो पेल में चार लंग, और पेल्ग में होगा टिसूसज से जो है की बना हुआ अब अपने देखा हो था कि विल एक रखल आप gebracht था एक पहले क्लास की बात कर रहे है अगर एमफिय आ की Class Amphibia की अगर बात करें Simply Class Amphibia की बात करें तो Class Amphibia में आप यहाँ देख सकते हैं Amphibia एक Greek word से बना हुआ है Amphib means both, Bios means life तब दो life जीने वाले जो members होए वो Amphibia Class में आते हैं इनका Larval Stage Aquatic होता है जो गिल के दोरा breathing करते हैं वहीं जो adult होते हैं वो जमीन पर रहते हैं और mainly lung के दोरा अपना respiration अपना स्वसन करते हैं इनकी जो skin होती है वो moist होती है, numb होती है क्योंकि वो glandular होती है respiration में भी help करती है क्योंकि आप देखेंगे Rana Tegrina जब चैप्टर आप पढ़ेंगे frog का क्योंकि आपको पते लगए कि cutaneous respiration भी पाया जाता है कुछ जो है Amphibians है जैसे Rana Tegrina में फिर आगे इनके character की बात करें हम यहाँ पे तो इनमें external skills नहीं पाया जाती है बॉडी पे, external skills नहीं होती है heart जो है वो three chambered होता है, heart जो है twenty five hundred species include करते है साथ ही example की तौर पे Rana है, ठीक है that is frog, buffo है toad, ambistoma है जिसे salamander कहते है यह Rana, buffo and ambistoma के बारे में हमने यहाँ example की तौर पे देखा ही नहीं है class amphibia में, अब next class reptilia की बात करें next class reptilia की बात करें class reptilia तो reptilia यह class में आप देखेंगे यहाँ पे कि यह भी एक क्या है कि Latin word है Latin word से बना हुआ है reptiles मतलब होता है creeping करने वाले, क्या करने वाले रगर खाके चलने वाले creep करने वाले ठीक है तो यह terrestrial ही tetrapod होते हैं, terrestrial tetrapod होते हैं इनकी body, bony plates के द्वारा या कड़े scale के द्वारा जो ectodermal होते हैं, उनसे covered होती है इनकी बाहरी skin, जो की dry भी होती है heart जो है reptilia reptilia class में incompletely four chambered होता है लेकिन इसी का एक member है crocodile, इसमें complete होता है four chambered heart होता है उसमें reptilia के बात करें तो यह cold blooded organisms होते हैं whole blooded होते हैं, अधब कि इनके जो body का temperature वो vary कर सकता है according to environmental condition ठीक है body का temperature वो vary कर सकता है, चेंज हो जाता है environmental temperature के अनुसार ठीक है, इनमें जो lung के बात करें, फेफ़रा जो होता है respiration lung के द्वारा ही होता है 700 species include करते हैं और इनमें सम्वानेता example के बात करें, तो इनमें example के तौर पर लिया गया है example के तौर पर लिया गया है इनमें hemidactylus इसे wall lizard भी कहते हैं, euromastix spiny-tailed lizard है वही नाजा cobra जो होता है, ये reptiles में ही आती snacks जितने भी होते हैं, इस phenodon और crocodiles that is crocodile, ये सारे examples हैं reptilia class के अब हम next class की बात करेंगे that is class avs class avs जिसमें दिखाये गया है avs ये birds के बारे में यहां बताए जा रहा है class avs में birds के बारे में बताए जा रहा है avs भी एक क्या है ये latin word है avs मतलब होता है bird typically flying vertebrates है ये उडने वाली vertebrates है जिनकी body covered होती है फीदर से पंक से covered होती है four limbs जो होता है इनके जो आगे की limb होती है वो modified होती है पंक में इनके beak में चोच में कोई दात नहीं पाए जाता hurt जो है force chamber होता है completely warm blooded होते है ये birds समानते कलाते है 900 species है इसमें example के तौर पे african ostrich लिया गया है जिसे इस टूथियों कहते है columbia levia है pigeon columbia genus है इसका कोई भी जो है species होता है या pigeon है gallus इसमें foul आपको देखने को मिलेगा next and last class जो है वो है mammalia class mammalia है class mammalia में आप देखने को मिल जाएगा यहाँ पे जो यह latin word से बना हुआ है that is mammar mammar मतलब होता है breast body इनकी covered होती है hair से body पे hair होंगे romance जिसे कहते है skin glandular होगी चुकि हमें पसीना भी आता है mammals में glandular होती है body moist बनाया रखने के लिए skin को sweating होती है इसलिए female female body में मादा में memory gland पाया जाएगा जिससे milk secret होता है young के suckling के लिए ठीका और साथी जो इनमें hurt होगा वो four chambered होगा four chambered hurt होगा और warm blooded होते है mammalians भी warm blooded होते है as birds जबके reptiles cold blooded थे air में breathing करते है ये vertebrates हवा में lung के तरू जो अपने lung के मदब से breathe कर सकते है 4500 species है example के तोर पे echidna है जिसे spiny antitres कहते है macropus है kangaroo जिसे कहते है ratus जिसमें rats आते हैं और homo means man जिसमें आते हैं तो ये हमारे यह क्लासिफिकेशन complete हुआ phylum quad data का जिसमें हमने character और classification के बारे में देखा इस वीडियो के बारे में अपनी राय दें thank you